गुट मॉर्निंग स्टुडेंट्स यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेज में एक बार फिर से आपका स्वागत है आज हम इस वीडियो में इलाभाद की संधी के बारे में जानकर प्रात करेंगे तो देखें स्टुडेंट्स आदूनिक भारत के इत्यास में हमने आपको काफ अंग्रेज हरा देते हैं तो इन सब के बारे में हमने आपको पढ़ा दिया है तो वीडियो को आप ध्यान से देखेगा आपको इत्यास विशे में काफी हल्प मिलेगी ठीक है तो देखेगा जो मतलब मुगलों का जो पतन होता है उसके बाद मतलब जैसे की मराठा भी आते हैं पेश्वा भी आते हैं इन सब को क्या है कि अंग्रेज हरा देते हैं ठीक है इसी प्रकार से क्या है कि जो यह आपका बक्सर का यूद हो आता 1764 इस यूद में अंग्रेजों ने मीर का सिम सुजाव दोला और साहा लम की स्यूंग सेनाव को हरा दिया था तो देखेगा ब यदि प्लासी की विज़े से भारत में अंग्रेजी सासन की नीव पड़ी तो बक्सर की विज़े से मतलब वह नीव द्रड हो गई थी ठीक है और बक्सर का यूद है इसने अंग्रेजों बक्सर के यूद में अंग्रेजों ने बंगाल के नवाम मीर का सिम अवत के नवाम स मुगल समराड साहलम की स्यूंक्त सेनाव को हराय था और 1765 में दोनों पक्सों में संदी हुई थी और यही संदी इलाबाद की संदी थी और इस संदी से अंग्रेजों के जो व्यापारिक छेतर थे उसका मतलब उनका विस्तार हुआ और अंग्रेजों की विरोध्यों को सरण म देखे तो बक्सर के उदने अंग्रेजों को वास्तम में बंगाल का स्वामी बना दिया था ठीक है अब जो यह इलाबाद की संदी है इसी के बारे में हम आपको इस चेप्टर में पढ़ाएंगे ठीक है तो देखेगा इलाबाद की संदी तो 1765 इस्यू में अवत के और इसे ही इलाबाद की संदी कहते हैं और वैसे देखें तो मतलब आपका जो यह था मुगल समरार साहा लंद्वी तिये इसके और अंग्रेजों के बीच में भी यही इलाबाद की संदी होती है इनकी जो सर्टे हैं वो अलग-अलग हमने आपको बताएं तो सबसे पहले है मतलब इलाबाद की जो संदी है इसके नुसार सुजाउदोला जो आवद का नवाब था सुजाउदोला इसको कौन-कौन सी सर्टे स्विकार करनी पड़ी वो देखेगा अवद के नवाब सुजाउदोला से कड़ा और इलाबाद के जिले वो छीन लिए गे और ये दोनों जिले मुगल समराठ को दे दिये गे अवद का प्रांथ सुजाउदोला को लोटा दिया गया ठीक है सुजाउदोला ने अंग्रेजों को छत्ति पूर्ति के लिए 50 लाख रूपे देना स्विकार कर लिया सुजाउदोला ने कम्पनी को अवद में कर्मुक्त करने की करना पड़ेगा ठीक है तो ये तो थी मतलब इलाबाद की संदी जो अंग्रेजों और सुजाउदोला के मद्दे हुई थी इसकी सर्ते और अब आता है कि जो 1765 में मुगल समराठ साहलम सेकिंड और अंग्रेजों के बीच जो इलाबाद की संदी हुई उसकी क्या-क्या सर् जो मतलब साहलम दूते और जो अंग्रेज हैं इनके बीच जो हुई और इसमें साहलम सेकिंड को क्या सर्ते स्विकार करनी पड़ी तो अवत के नवाब सुजाउदोला से कड़ा और इलाबाद के जिलों को लेकर मुगल समराठ साहलम को दे दिये ठीक है फिर आता है अंग् मुगल समराठ को 26 लाक रुपे वार्षिक पेंशन देना स्विकार कर लिया मुगल समराठ ने अंग्रेजों को बंगाल बिहार और उडिसा की दिवानी सौंप दी अर्थाद बंगाल बिहार और उडिसा से जो भी मतलब कर वगेरा समराठ के राजकोस में आता था वो अब लेंगे और इसके बदले में अंग्रेजों ने मुगल समराठ को 26 लाक रुपे वार्षिक पेंशन देना स्विकार किया और कड़ा और इलाबाद के जिले ये नावाब सुझाव दोला से ले लेते हैं और मुगल समराठ साहलम को दे देते हैं ठीक है तो ये थी आपकी इला करेंगे तो आपके मतलब ऐसी कोई प्रोब्लम नहीं आएगी तो हमारा वीडियो अंतक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद बने रहें हमारे यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेज पे